नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sahitrade इस चैनल के ऊपर। धन ऑप्शन ट्रेडर के लिए डिफरेंट डिफरेंट जो फीचर्स है वो लेकर आता है। उन्होंने अपना ऑप्शन ट्रेडिंग का अलग से प्लेटफॉर्म तैयार किया है, जिसके ऊपर अभी हम सारी चीज़ें देखने वाले हैं। आपके सामने जो अभी प्लेटफॉर्म ओपन है वो धन का ऑप्शन ट्रेडिंग का प्लेटफॉर्म है। अब ऑप्शन ट्रेडर के लिए बहुत सारे फीचर्स धन ऑलरेडी अवेलेबल करके देता है। उसमें ही एक फीचर है प्री बिल्ड स्ट्रेटजी, यानी कि जो लोग ऑप्शन ट्रेडिंग की स्ट्रेटजीज बना के ट्रेड करना चाहते हैं ताकि उनको लॉस बहुत ज़्यादा ना हो और नेकेड ट्रेडिंग नहीं करना चाहते हैं, उनके लिए अलग-अलग स्ट्रेटजी ऑलरेडी बनी बनाई आपको मिल जाती है। और धन ये आपको प्रोवाइड करता है कि आप डिफरेंट डिफरेंट इंडाइसेस हो गए या फिर स्टॉक्स हो गए, उनकी प्री बिल्ड स्ट्रेटजी यूज़ करके आप प्रॉफिट बनाएं। अब इसके लिए आपको धन के ऑप्शन ट्रेडर प्लेटफॉर्म के ऊपर आना है, एप्लीकेशन के ऊपर आना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का प्लेटफॉर्म आपको दिखाई देता है। आपको सीधे जाना है स्ट्रेटजीज के सेक्शन में। स्ट्रेटजीज के सेक्शन में जाते ही यहाँ ऊपर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे बिल्डर हो गया, प्री बिल्ड हो गया, आउटलुक, चेन और एनालिसिस हो गया। आपको प्री बिल्ड के इस सेक्शन में जाना है। प्री बिल्ड के सेक्शन में जाते ही आपके सामने बहुत सारे यहाँ पे स्ट्रेटजीज दिखाई देते हैं। जैसे मार्केट में अलग-अलग प्रकार के स्ट्रेटजी होती है, जैसे बुल कॉल स्प्रेड हो गया, बुल पुट स्प्रेड हो गया, पुट रेशो स्प्रेड हो गया, बियर कॉल स्प्रेड हो गया, बियर पुट स्प्रेड हो गया। तो ये डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटजीज आपको देखने के लिए मिलती है और उस स्ट्रेटजीज के अंदर भी 10 अलग-अलग प्रकार की स्ट्रेटजीज आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। आपको क्या करना है, सिर्फ आपका जो इंडाइसेस है, यानी कि जो मेन इंडाइसेस हैं वो तो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं, जैसे निफ्टी 50 हो गया, निफ्टी बैंक हो गया, फिन निफ्टी हो गया, मिड कैप निफ्टी हो गया और सेंसेक्स हो गया। तो ये आप यहाँ पे आसानी से सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे बैंक निफ्टी में स्ट्रेटजीज देखनी है तो आपके सामने ओपन हो जाएगी और किसी पर्टिकुलर स्टॉक में अगर आप स्ट्रेटजी देखना चाहते हैं तो ये सर्च का ऑप्शन जो आपको दिया गया है यहाँ पे आप जा सकते हो और कोई भी स्टॉक यहाँ पे सर्च कर सकते हो। जैसे मैंने टीसीएस सर्च कर दिया तो टीसीएस सर्च करते ही टीसीएस के रिलेटेड जो भी स्ट्रेटजीज है वो मेरे सामने ओपन हो गई। आपको यहाँ पे लाइव ट्रेडिंग जो चल रही है, यानी कि लाइव मार्केट प्राइस जो है वो आपको दिखाई देगी। उसके बाद आपको क्या करना है, फॉर एग्जांपल मैं निफ्टी बैंक का लेता हूं। यहाँ पे निफ्टी बैंक अभी 51 पॉइंट ऊपर चल रहा है, 47,970 के आसपास। अब मेरा व्यू क्या है वो मुझे डिसाइड करना है। क्या-क्या व्यू हो सकते हैं, या तो आप बुलिश हो सकते हैं, या तो बेरिश हो सकते हैं, या तो नॉन डायरेक्शन हो सकता है, या फिर एनी डायरेक्शन हो सकता है। आपका जो एनालिसिस के बाद का व्यू है वो आपको यहाँ पे डिसाइड करना है। मान लो अभी बैंक निफ्टी पे मैं बुलिश हूं, तो मैं बुलिश के ऊपर अगर क्लिक करता हूं तो बुलिश रिलेटेड जितनी भी स्ट्रेटजीज है वो मेरे सामने ओपन हो जाएगी। अब बुल कॉल स्प्रेड आ गया, बुल पुट स्प्रेड आ गया, या फिर कॉल रेशो स्प्रेड आ गया। तो ये तीन अलग-अलग प्रकार की स्ट्रेटजीज मेरे साथ अवेलेबल हो गई है और उसमें अगर पर्टिकुलर बुल कॉल स्प्रेड में जाता हूं तो अलग-अलग 10 स्ट्रेटजीज मेरे सामने ओपन हो जाती है। अब यहां पे आपको क्या करना है, यहां पे सिंपली आपको एक्सपायरी सिलेक्ट करनी है। अब 24 अप्रैल की अगर एक्सपायरी मैं सेलेक्ट करता हूं, जो कि कल है, आज है मंगलवार 23 अप्रैल, तो कल की एक्सपायरी सेलेक्ट करता हूं तो उसके रिलेटेड स्ट्रेटजीज अवेलेबल हो जाएंगी।
30 अप्रैल की अगर मुझे एक्सपायरी सिलेक्ट करनी है तो उसके रिलेटेड मेरे स्ट्रैटेजीज मेरे सामने दिखाई देगी। तो हम 24 अप्रैल की एक्सपायरी सिलेक्ट करते हैं और पहला ही ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं। क्या-क्या चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती है, कौन से कॉल में आपको एंट्री करनी है, स्ट्राइक प्राइस क्या होगी, कौन सा कॉल आपको बाय करना है या सेल करना है, ये डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाती है। उसके साथ साथ ये पर्टिकुलर स्ट्रेटजी आप बनाते हो तो आपको एक्सपेक्टेड प्रॉफिट कितना होगा और आपका ब्रेक इवन पॉइंट कितना होगा ये आपको दिखाई देता है। उसके साथ साथ यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो मैक्सिमम लॉस आपको इस स्ट्रेटजी में कितना होगा ये भी पता चलेगा। और सी इन बिल्डर में अगर आप जाते हो, सी इन बिल्डर में जाते हो तो पूरी डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हो। यही से आप एग्जीक्यूट भी कर सकते हो ऑर्डर प्रोसीड टू एग्जीक्यूट करके। एक्सपायरी यहाँ पे सिलेक्टेड है, कॉल है या पुट है यहाँ पे सिलेक्टेड है, स्ट्राइक प्राइस यहाँ पे सिलेक्टेड है और करंट मार्केट प्राइस जो है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। स्ट्राइक प्राइस आप इस प्लस बटन और माइनस बटन से चेंज कर सकते हैं और लॉट अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ पे आप, अ, प्लस माइनस बटन से जो लॉट है वो भी चेंज कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको कोई और लेग्स ऐड करने हैं तो टैप टू ऐड के ऊपर आपको क्लिक करना है। लेग अगर ऐड करना है तो यहाँ पे प्लस वन करना होगा आपको, अ, यहाँ पे प्लस, ये देखिए ऐड हमने कर दिया। तो यहाँ पे जो भी आपको एडिशनली कोई कॉल या पुट बाय करना है या सेल करना है इसको आप ऐड कर सकते हैं। डिलीट करने के लिए ये डिलीट बटन है तो डिलीट हो जाएगा। तो खुद की स्ट्रेटजी बनाने की ज़रूरत नहीं, इनकी अपनी स्ट्रेटजी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो फाइनल मार्जिन कितना लगने वाला है इस पर्टिकुलर स्ट्रेटजी के लिए, ओवरऑल मार्जिन कितना लगने वाला है और आपको हेज बेनिफिट कितना मिलने वाला है, इसकी डिटेल जानकारी मिल जाएगी। नेट प्रीमियम आपको रिसीव होगा तो प्लस में होगा और अगर आपसे कट होगा यानी कि आप पे कर रहे हो तो वो माइनस में दिखाई देगा। अगर आपके पास फंड अवेलेबल नहीं है पर्टिकुलर स्ट्रेटजी में बाय करने के लिए तो डायरेक्टली फंड ऐड का बटन यहाँ भी दिया गया है, आप फंड ऐड करने के बाद वो स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हो। उसके साथ साथ आप पे ऑफ ग्राफ भी यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो कि मार्केट अगर बढ़ेगा तो आपको फायदा होगा, मार्केट गिरेगा तो आपको नुकसान हो जाएगा। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करते हुए आओगे तो मोर के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे सिमुलेशंस भी करने का मौका मिलता है। यानी कि मान लो 24 अप्रैल कल की एक्सपायरी यहाँ पे पॉजिटिव में होती है 48,263 पे, ऐसा हमने अनुमान लगा दिया, तो इसके हिसाब से हमारा प्रॉफिट कितना होगा ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। पे ऑफ ग्राफ के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो कितना प्रॉफिट होने वाला है। इसका चार्ट अगर आपको देखना है तो चार्ट में जाओगे तो इस तरीके का चार्ट आपको देखने के लिए मिलता है और बाकी सारी चीज़ें जैसे कि सिमुलेशन हो गया, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हो गया और ग्रीक्स हो गए, वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। पे ऑफ ग्राफ में थोड़ा नीचे आप जाओगे तो एग्जैक्टली यहाँ पे हम फिर से एक बार 24 अप्रैल और मार्केट बढ़ाते हैं तो उसके बाद नीचे आओगे तो पर्टिकुलर कॉल में एग्जैक्टली कितना प्रॉफिट होगा, उसका टारगेट प्राइस क्या होगा और लॉस होगा तो कितना होगा और टोटल प्रॉफिट एंड लॉस कितना होगा, इसका प्रॉफिट एंड लॉस टेबल आप आसानी से देख सकते हैं। तो ये एक बढ़िया फीचर प्रोवाइड कर दिया है धन वालों ने। आप कोई भी यहाँ पे इंडेक्स हो, कोई भी यहाँ पे स्टॉक्स हो, उसका प्री बिल्ड स्ट्रेटजी देख सकते हो और उसमें एनालिसिस करके आप अपनी स्ट्रेटजी यहाँ पे एग्जीक्यूट भी कर सकते हो। तो अगर ये स्ट्रेटजी या फिर ये फीचर अगर आप पहले से यूज़ करते हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बता देना आपका एक्सपीरियंस कैसा है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।